हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? सर बेहतरीन। चलिए इस बेहतरीन शब्द के साथ ही आप जो है इस वीडियो की शुरुआत करिए। देखिएगा इसकी वीडियो के अंदर जो है मैं आज आपके पास साथ Banking Stocks का जो है एनालिसिस कर रहा हूँ। वास्तव में Banking Stocks का एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ मैं, पूरी बैंक निफ्टी के अंदर जो स्टॉक्स हैं लगभग लगभग उन सब का ही एनालिसिस आपके साथ कर रहा हूँ। तो ये जो वीडियो है ये काफ़ी काम की है आपकी, और ध्यान से देखिएगा। तो देखिएगा सबसे पहली बात है जो स्क्रीन पे मैंने जो सबसे पहली कैंडल जो जहाँ पर आप देख पा रहे हैं, अभी इस कैंडल से आपको एक बात समझ में आएगी कि ये कैंडल है 20 सितंबर 2019 की। ये वो तारीख थी जिस दिन जो है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है जो है अनाउंसमेंट करती हैं कॉर्पोरेट टैक्स रेट कट की। और ये कैंडल आपको बता रही है कि उस दिन जो बैंक निफ्टी की जो ओपनिंग थी वो हुई थी 26878 के ऊपर। हाई लगाया था 29418 का और क्लोज हुआ था 28981, यानी कि करीबन करीबन नीचे के लेवल से अगर हम बात करें तो करीबन 9% के आसपास जो है मार्केट ने हाई बनाए थे और आठ परसेंट, सात आठ परसेंट के आसपास की जो है क्लोजिंग दी थी। ये वो दिन था जब बैंकों के अंदर दोबारा से तेजी बनी थी। अगर आप इससे पहले जस्ट यहाँ देखें एक साल के अंदर तो आप देखिएगा बैंक निफ्टी जो है यहाँ पर 6 जून को जो है करीबन तीस हज़ार आठ सौ सत्तावन पर ट्रेड कर रहा था, लेकिन स्लिप होते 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 19 तारीख यानी कि जब 19 सितंबर की हम बात करें तो सत्ताईस हज़ार पे आ चुका था। यानी कि काफ़ी वीकनेस जो इसे पूरे बैंक निफ्टी के अंदर थी, और उसका रीज़न ये था कि इकोनॉमी के अंदर जो है स्लो डाउन जो है साफ-साफ दिखा जा रहा था, जो जनरली ऑटोमोबाइल्स के शेयर्स, ऑटो एंसिलरीज के अंदर भी जो है साफ-साफ आपको नज़र आ रहा था। और बैंक्स जनरली जो है इकोनॉमी के लिए जो है प्रॉक्सी प्ले होते हैं, तो यहाँ पे लेकिन जैसे ही वो टैक्स की अनाउंसमेंट आएगी, टैक्स रेट कम होंगे, और यहाँ देखिएगा एक जो कैंडल थी ये एक ज़बरदस्त कैंडल बनी, और फिर उसके अगले दिन जो है यानी कि इक्कीस तारीख को जो अगर हम बात करें, सॉरी तेईस तारीख को, क्योंकि दो दिन की छुट्टी थी, तो तेईस तारीख को तीस हज़ार के पाँच सौ छियासठ पर जो है बैंक निफ्टी क्लोज हुआ। उसके बाद एक जो है प्रॉफिट बुकिंग का सेशन चला और करीबन करीबन जो है चार तारीख तक यानी कि करीबन दस पंद्रह दिन के अंदर जो है दोबारा से बैंक निफ्टी नीचे की तरफ two seven seven three one तक आया। उसके बाद एक रैली जो है पूरे के पूरे साल भर चलती रही, और ये देखिएगा ये बैंक निफ्टी ने बड़े जो है अपने हाई भी यहाँ पे टच किए करीबन तैंतीस चौंतीस हज़ार के आसपास के। और उसके बाद ये था अब महीना यहाँ पर दिसंबर का, और दिसंबर से दोबारा से एक प्रॉफिट बुकिंग धीरे धीरे शुरू हुई। और ये देखिएगा तो जब हम फरवरी के अंदर आए तो बैंक निफ्टी जो है तीस हज़ार पर आ चुका था और उसके बाद था मार्च का महीना और ये मार्च का महीना और मार्च के महीने के अंदर 11 मार्च को जो है बैंक निफ्टी छब्बीस हज़ार चार सौ सतासी पे क्लोज देता है। उसके बाद एक ग्रीन कैंडल बनती है और हालाँकि उसकी जो क्लोजिंग होती है वो नीचे ही होती है। और ये देखिएगा यहाँ पर और ये तेईस तारीख और ये तेईस तारीख जो है वो याद रखनी पड़ेगी क्योंकि ये जो है एक करेक्शन का जो है दिन था। यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त तरीके से पैनिक सेल हुआ था और ये तेईस तारीख को जो बैंक निफ्टी ने जो क्लोज दिया था वो दिया था one six nine one seven का और लोड लगाया था one six seven nine one का। तो ये ध्यान रखिएगा ये सत्रह हज़ार के जो लेवल्स थे बैंक निफ्टी पे, मैं इसको मोटा मोटी इसके बाद ये लेवल जो है इसी के आसपास बैंक निफ्टी दोबारा से आया सत्रह हज़ार दो सौ उनचास के ऊपर और ये था तीन तारीख यानी कि तीन अप्रैल। उसके बाद अभी भी जो है बैंक निफ्टी ने सत्रह हज़ार के आसपास के लेवल जब सेकंड मोरेटोरियम अनाउंसमेंट हुआ था तब वहाँ पर भी, तो ये देखिएगा बाईस पाँच दो हज़ार बीस को ये सत्रह हज़ार दो सौ अठहत्तर के लेवल आए थे। इसी तरीके से अगर आप ऊपर की बात करेंगे तो तीस अप्रैल को ये देखिएगा यहाँ पे एक हाई लगे थे इक्कीस पाँच सौ चौंतीस के और अभी भी जब कल क्लोजिंग हुई है वो उससे पहले भी जो है एक जो है इक्कीस एक सौ सतासी की जो क्लोजिंग थी आठ छः को हुई थी, यानी कि आठ तारीख और जून का महीना, तो ये भी two one one eight seven, हालाँकि इस दिन जो है इक्कीस आठ सौ सात के हाई लगे थे। अगर आप हाई पे देखेंगे तो two one eight seven zero के हाई लगे थे और ये देखिएगा अब वहीं पर है इक्कीस तीन सौ अड़तीस पे two one three three eight पे जो है क्लोजिंग दी है। तो अब अगर आप ये पूरा का पूरा तीन महीने का पूरा अगर आप एक चैनल देखें तो मार्केट इस रेंज के अंदर जो है चल रही है अभी तक अगर हम बात करें, और ये रेंज है नीचे पे सत्रह हज़ार के आसपास, सत्रह दो सौ, सत्रह एक सौ, और ऊपर की तरफ जो है इक्कीस हज़ार पाँच सौ। तो मोटा मोटी इस रेंज के अंदर जो है मार्केट चल रही है बैंक निफ्टी के अंदर। अब देखिएगा ये बैंक निफ्टी के अंदर ये जो पूरी जो करेक्शन आई है, अगर आप 20 सितंबर से भी देखें तो जब तक, क्योंकि ऐसा कोई इशू तो था नहीं कोविड वगैरह का, तो वहाँ से करीबन करीबन 20 परसेंट की गिरावट है। अब जो मोरेटोरियम लोन की बात हो रही है या इकोनॉमी में डी ग्रोथ की बात हो रही है, तो उसकी वजह से जो है Banking Stocks के ऊपर जो है प्रेशर देखा जा रहा है। अब ये जो Banking Stocks के अंदर जो लोग ट्रेड करते हैं वो लोग बड़े स्मार्टली जो है इन चीज़ों को यूज़ करते हैं और वो जनरली नीचे लोअर यहाँ पे अभी जो अभी हाल फिलहाल में जो पिछले तीन चार महीने से जो म्यूचुअल फंड्स या जो ऑपरेटर्स हैं या आप एफ आईज बोल सकते हैं, ये सभी लोग जो है इस रेंज के अंदर जो है ट्रेड करना पसंद कर रहे हैं। एक बार ऊपर लेके जाते हैं मार्केट को, एक बार नीचे। तो अगर ये मार्केट ऊपर की तरफ टूटती है तो हो सकता है कि रैली आपको और भी देखने के लिए मिले।
और नीचे की तरफ जो है आएगी तो जो है फिर एक प्रॉफिट बुकिंग भी स्टार्ट हो सकती है। तो बट मुझे पर्सनली ऐसा लगता है अभी देखने के लिए कि यहाँ पर शायद मार्केट अभी एक दो दिन और हो सकता है कंसोलिडेट करे। अगर इंटरनेशनल क्लू आ गए तो हो सकता है नेगेटिव थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है। तो कहने का मतलब ये कि यहाँ पर मुझे अभी पर्सनली लगता है कि Banking Stocks के अंदर जिनके पास जो शेयर्स है तो कम से कम पार्शली प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए अगर उनके पास प्रॉफिट में शेयर्स है तो। और एक्चुअली बैंकिंग एक ऐसा सेक्टर रहा है जहाँ पर कि हमेशा ओवर वेट पोजीशंस जो है रहती है। म्यूचुअल फंड्स की बात करें या आप एफ आईज़ की बात करें तो सिंपल सी बात है कि वो सभी लोग जो है यहाँ से अगर निकलना भी चाहेंगे तो मार्केट एकदम उनको निकलने नहीं देगी। तो देखिएगा, ध्यान रखना, तो ये स्मार्टली जो है यहाँ पर जो है सेलिंग जो है करते हुए नजर आएंगे। अब मैं आपका जो रुख है वो उन पहलुओं पर करता हूँ जिनकी वजह से ये जो वीडियो है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो देखिएगा, इस वीडियो के अंदर सबसे खास बात यह है कि यहाँ पर जो म्यूचुअल फंड्स हैं, क्योंकि इनके पास पूरा का पूरा अगर किसी म्यूचुअल फंड्स को आप देखोगे तो 15% के आसपास जो है नॉर्मली हर स्कीम के अंदर इनके पास जो है जो इक्विटी वाली स्कीम्स हैं उनके अंदर ये 15% जो है होल्डिंग नॉर्मली रखते हैं। अब उस 15% होल्डिंग की वजह से जो ये जो एक्सपोजर है इनका Banking Stocks में वो बहुत ज़्यादा है। तो पीछे हाल फिलहाल में क्या हुआ है अब देखिएगा, मैं आपके साथ वही शेयर करना चाह रहा हूँ। तो देखिएगा, ये म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग थी और म्यूचुअल फंड्स की जो होल्डिंग है वो रिड्यूस हुई है 119 स्कीम्स में से लास्ट क्वार्टर में म्यूचुअल फंड्स ने कोटक महिंद्रा बैंक को बेचा है और 18 स्कीम के अंदर लास्ट क्वार्टर में खरीदा है। तो कुल मिलाकर क्या हुआ है कि 101 स्कीम्स ने म्यूचुअल फंड्स की कोटक महिंद्रा बैंक को सेल किया है। अब ये तो कोई बात नहीं कि चलो जी सेल किया, सेल करना उनका जन्मसिद्ध अधिकार है, तो उन्होंने सेल कर दिया। अब बात ये है कि ये जो 101 स्कीम्स के अंदर जो माल बिका है वो गया कहाँ है? तो जनरली या तो एफ आईज़ के पास गया होगा या रिटेल इन्वेस्टर के पास गया होगा। तो हमें ऐसी संभावना लग रही है क्योंकि एफ आईज़ भी जो है स्मार्ट इन्वेस्टर्स हैं, तो ये जो सारा माल है वो कहाँ पर ऑफलोड हो रहा है, तो वो हमें ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर जो माल है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के हाथ में जो है जा रहा है। और इसी तरीके से ये देखिएगा H D F C bank जिसका बहुत ज़बरदस्त वेटेज है बैंक निफ्टी में, उनमें भी 24 स्कीम्स ने तो खरीदा है और 167 स्कीम्स ने जो है बेचा है। तो आप ये देखिएगा यहाँ पर भी बहुत 100 से ऊपर की जो म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं वो एग्जिट कर गई हैं कोटक में। इसी तरीके से अगर आप H D F C bank के बाद अगर आप देखें आई सी आई सी आई बैंक, उसके अंदर भी सिमिलर जो है 156 स्कीम्स के अंदर 150 जो स्कीम्स हैं उनके अंदर क्या हुआ है कि वो विड्रॉ कर गए हैं, निकाल ले गए हैं पैसे को, और बाईस स्कीम्स में पैसा आया है। हालाँकि नंबर्स ऑफ शेयर्स मैं आपसे बात नहीं कर रहा, बट आप इनसे जो है नंबर ऑफ शेयर्स भी लगभग लगभग कैलकुलेट कर लेंगे कि कितना परसेंट जो है स्कीम्स यहाँ से निकल रही है। इसी तरीके से एक्सिस बैंक में देखिएगा तो एक्सिस बैंक में भी अगर हम बात करेंगे तो सिमिलरली आपको क्या लगेगा, एक्सिस बैंक में भी सिमिलरली आप देखेंगे कि 116 स्कीम्स में से पैसा निकल गया और 22 स्कीम ने पैसा डाला है। तो ये क्यों निकाल रहे हैं? ये म्यूचुअल फंड्स वाले जो है काफ़ी स्मार्ट लोग होते हैं, ये काफ़ी स्टडी करते हैं, तो ये वास्तव में पूरे सेक्टर का एनालिसिस करते हैं। इसी तरीके से इंडसइंड बैंक में देखिएगा कि 37 स्कीम्स के अंदर से पैसा निकल गया है और 8 स्कीम्स ने में जो है पैसा डाला है। तो सिंपल सी बात यह है कि जो एक्सपोजर्स है बैंकिंग सेक्टर के अंदर वो म्यूचुअल फंड्स कम कर रहे हैं। इसी तरीके से एच देखिएगा S B I, S B I का भी काफ़ी अच्छा एक्सपोजर है बैंक निफ्टी के अंदर, तो यहाँ से भी एग्जिट करते हुए नजर आए 118 स्कीम्स के अंदर और 14 स्कीम्स में पैसे डाले गए हैं। तो ये पूरा का पूरा इंडिकेशंस क्या आ रहा है कि बैंक निफ्टी के अंदर इन सभी स्टडीज़ को देखते हुए हमें ऐसा लग रहा है कि जब जैसे ही अभी बैंक निफ्टी हायर पे आया है तो यहाँ पर एक सेलिंग आ सकती है। तो मैं केवल यही कहूँगा कि देखिएगा बैंक निफ्टी के अंदर जो ट्रेडर्स लोग हैं अगर पोजिशनल ट्रेड लेते हैं तो सत्रह हज़ार के आसपास, यानी कि सत्रह हज़ार और सत्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास जैसे ही बैंक निफ्टी आ रहा है, मैं टेक्निकली आपको बोल रहा हूँ कि यहाँ से बाउंस बैक कर चुका है दो बार। तो देखिएगा हम मैंने अभी आपको चार्ट पे दिखाया है, और 21,500 के आसपास जैसे ही मार्केट आती है तो सेलिंग प्रेशर आता है। तो अब इससे आप खुद एक विवेक से, अपने से एक दिमाग से खुद कैलकुलेशन कर सकते हैं कि अगर इस रेंज में आता है तो खरीदने का टाइम है, इस रेंज में निकलने का। लेकिन अगर जब ये रेंज टूट जाएगी टेक्निकली तो हो सकता है कि एक नई रेंज बने, लेकिन फिर भी मार्जिन ऑफ सेफ्टी सत्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास जब बैंक निफ्टी होगी तो क्या होगी, कम होगी। क्योंकि देखिएगा अगर ये एफ आईज या म्यूचुअल फंड स्कीम सेल भी करना चाहेंगे तो एक तरफा माल नहीं बेचते हैं, ये ये इंतजार करते हैं ऊपर के प्राइजेस पे। तो देखिएगा जब तक ऊपर के प्राइजेस नहीं आते सेल नहीं करते हैं। तो सिंपल सी बात है, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि जैसे मार्केट ऊपर की तरफ आई है तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग होगी, क्योंकि फंडामेंटली चीज़ें बहुत इंप्रूव नहीं हुई हैं और इनके पास क्योंकि बहुत भरपूर मात्रा में Banking Stocks का माल भरा पड़ा है। अगर आप किसी भी स्कीम्स में देखें तो ओवर ओनरशिप जो है इनके पास है। तो ऐसा तो है नहीं कि अंडर ओन्ड है बैंकिंग, तो ये ओवर ओनरशिप है। और यहाँ पर इनको पता है कि यहाँ पे जो रिटर्न्स हैं वो लैकलस्टर जो है हो सकती हैं, जिसकी वजह से इनके अंदर भी देखिएगा प्रॉफिट जो है, सॉरी जो है एक्सपोजर जो है ये शायद कम कर सकते हैं हायर लेवल पर जब ये प्राइजेज आ रहे हैं। इसी तरीके से आरबीएल में भी देखिएगा चौबीस स्कीम्स ने माल बेचा, दो स्कीम ने खरीदा। बंधन बैंक में भी सैंतीस स्कीम ने खरीदा, चार स्कीम ने बेचा। तो इसके बाद देखिएगा आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक में केवल दो स्कीम ने सेल किया है। तो यहाँ से आपको क्या निकल कर आया कि ज़्यादातर स्कीम्स बेच रही हैं। इसी तरीके से फेडरल बैंक में 36 स्कीम्स ने बेचा और 12 स्कीम ने खरीदा। तो आप ये देखिएगा इनकी जो है शेयर प्राइजेस भी इन्हीं चीज़ों को, इन्हीं चीज़ों को अंडर टेकिंग जो है दे रहे हैं और इन्हीं चीज़ों की जो है बात जो है बैंक निफ्टी के अंदर भी आ रही है। तो अब बात जो है निकल कर आती है वो यही आती है कि अगर बैंक निफ्टी के अंदर अगर हम देखें कि एक्सपोजर किसका कितना है, तो अगर आप यहाँ पे बैंक निफ्टी के कंपोनेंट्स में देखें, ये निफ्टी का जो है वेट है, तो देखिएगा 32.58 परसेंट जो वेट है वो बैंक निफ्टी के अंदर एचडीएफसी बैंक का है। उसके बाद जो अगला वेटेज है वो आईसीआईसीआई बैंक का है। उसके बाद आप देखिए कोटक महिंद्रा बैंक का है 14.99, एक्सिस बैंक का है 12.72, स्टेट बैंक का है 10.2, इंडसइंड बैंक का 3.91, बंधन बैंक का 1.5, फेडरल बैंक का 1.47, आरबीएल का 0.94। तो आप यहाँ पे ये देखिएगा कि सारा का सारा दारोमदार ये कुल मिला के ऊपर के पाँच बैंकों का है, यानी कि H D F C, I C I C, Kotak, Axis और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। ये पाँच बैंकों से बैंक निफ्टी मूव कर रही है और ये इंडिया के टॉप पाँच बैंक भी हैं। इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये पाँच छोटे बैंक नहीं है, बड़े बैंक है। तो इनकी परफॉर्मेंस से बैंक निफ्टी जो है ऑपरेट होता है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, और इन पाँचों बैंकों का जो वेट है वो निफ्टी के अंदर भी ज़बरदस्त है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, जब तक ये पाँचों बैंक के अंदर तेज़ी नहीं आती, निफ्टी जो है चलने वाला नहीं है। तो इनके अंदर काफ़ी अच्छी जो है तेज़ी आ चुकी है और इंडेक्स मैनेजमेंट के अंदर इन लोगों ने बहुत बढ़िया पार्टिसिपेशन भी किया है, क्योंकि ज़्यादातर पोजीशंस जो हैं, अगर आप स्पेकुलेशन की बात करें तो निफ्टी के अंदर होती है और दूसरे नंबर पर बैंक निफ्टी में होती है, और दूसरा इसके अंदर एक आर्बिट्राज भी जो है बनता है बैंक निफ्टी और निफ्टी के बीच में जो आर्बिट्राजेस हैं वो आर्बिट्राज का भी प्ले करते हैं। आर्बिट्राज का मतलब ये होता है कि दोनों के बीच में अगर वैल्यूएशंस निकाल कर अगर दोनों अलग अलग प्राइसेस पे चल रहे हैं तो बीच का जो गैप है वो कितना प्रॉफिट जनरेट कर सकता है। तो अब यहाँ पर अगर हम इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो परफॉर्मेंस जो है इंडेक्स के अंदर जो रिटर्न्स हैं, अगर जब से ये इंडेक्स बना है तो 15 परसेंट की जो रिटर्न्स हैं ये बैंक निफ्टी इंडेक्स ने दी है। और ये जो इंडेक्स बना था ये बना था 15 सितंबर 2003 को, तो 15 परसेंट की जो रिटर्न्स हैं इंसेप्शन से आई हैं। लेकिन अगर डिविडेंड मिलाकर अगर हम बात करें तो 17 परसेंट की रिटर्न्स हैं, क्योंकि जो 15 परसेंट की रिटर्न्स हैं कंपाउंडेडली आपको किस पे मिली हैं, बैंक निफ्टी के इंडेक्स में 15.6 परसेंट की रिटर्न्स आई हैं। कब से? सितंबर 15 2003 से, अगर आप इसमें इन्वेस्टेड रहते तो। और अगर आपने इसको इन्वेस्टेड है और साथ में डिविडेंड भी लिया है तो 17.28 परसेंट की रिटर्न्स आई हैं। अब बात आती है कि इसमें रिस्क कितना है।
देखिएगा इसका जो रिस्क है उसको हम स्टैंडर्ड डेविएशन से मेजर करते हैं। तो देखिएगा जो स्टैंडर्ड डेविएशंस होती हैं वो ये बताती हैं कि कितना वोलेटिलिटी इसके अंदर रही है। तो पिछले सात पाँच साल के दौरान इसमें वोलेटिलिटी थी 23.81, लेकिन इस साल जो है वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा रही है बैंक निफ्टी में। तो क्योंकि परसेंटेज टर्म्स में अगर हम बात करें तो 40% से ऊपर की वोलेटिलिटी रही है। और बैंक निफ्टी के साथ इसकी जो रिलेशनशिप है, यानी कि जो है निफ्टी जब मूव करता है और बैंक निफ्टी, अगर मान लीजिए निफ्टी ऊपर जाता है और बैंक निफ्टी भी ऊपर जाता है, तो दोनों के बीच में कितने परसेंट ऐसे चांसेस होते हैं कि वो कोरिलेशन पॉजिटिव होती है। और अगर वो नीचे गिरते हैं तो दोनों कब गिरते हैं, तो दो, लेकिन देखिएगा क्योंकि दोनों के अंदर एक चीज़ देखिएगा, जिस दिन निफ्टी चलता है उस दिन बैंक निफ्टी भी प्लस में होता है, जिस दिन बैंक निफ्टी माइनस होता है उस दिन निफ्टी भी माइनस में होता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बैंक निफ्टी माइनस और निफ्टी प्लस हो, क्योंकि निफ्टी में दूसरे शेयर्स भी हैं। तो ऐसी जो कोरिलेशन है ये फाइव ईयर्स के अंदर जो है ये कोरिलेशन रही है पॉइंट नाइन वन और अभी एक साल के अंदर रही है जीरो पॉइंट नाइन फोर। हालांकि इसमें अगर क्वार्टरली डेटा जो है, जो है साइट्स पे उपलब्ध नहीं है एनएसई की साइट्स पे, तो और ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सकती थी। और इनके बीच में जो रिलेशनशिप बनाने के बाद जिसमें रिटर्न्स की संभावना है 1.23, यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर निफ्टी एक रुपये की रिटर्न देगा तो बैंक निफ्टी 1.23 पर की रिटर्न्स देगा, यानी कि बैंक निफ्टी के अंदर रिटर्न्स की प्रोबेबिलिटी निफ्टी के मुकाबले में ज़्यादा है। लेकिन सिमिलरली जब निफ्टी में करेक्शन होगी तो बैंक निफ्टी में करेक्शन की संभावना भी ज़्यादा है, यानी कि 1.23। तो ये जो बीटा होता है ये वास्तव में कैलकुलेट किया जाता है standard deviation of bank Nifty divided by standard deviation of Nifty multiply by correlation of Nifty plus bank Nifty. तो उस कोरिलेशन से वो कभी हो सकता है कि मैं आपको अलग से कैलकुलेशन में भी समझाऊं कि ये कैसे कैलकुलेशंस होती हैं। तो ये जो बीटा है ये बताता है कि bank Nifty is more riskier than Nifty. तो ये जो बीटा जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा रिस्क और रिटर्न्स दोनों की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होंगी। अब बात करते हैं इसकी पी रेशियो की। अगर पी रेशियो की बात करें तो बैंक निफ्टी अभी भी 22 की पी रेशियो पर चल रहा है, जो कि किसी भी मामले में चीप नहीं है। तो हो सकता है कि हमें अभी ऐसा लगता है कि 10% तक की करेक्शन अभी भी इजीली बैंक निफ्टी के अंदर हो सकती है। मैं आपको फंडामेंटल बेसिस पे बात कर रहा हूँ। देखिए क्या टेक्निकल्स हो सकते हैं कि अभी थोड़ा और ऊपर भी बैंक निफ्टी को ले जाएं, मैं उस बात से मना नहीं कर रहा, बट जो अगर आप एक लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि बैंक निफ्टी के शेयर्स अगर आपके पास हैं तो उनमें थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग जरूर करनी चाहिए और नीचे के प्राइस पे जब दोबारा मिलते हैं तो जो है दोबारा से लेना चाहिए। तो बैंक निफ्टी में अगर आप देखिएगा सत्रह हज़ार, सत्रह हज़ार पाँच सौ के आसपास जब बैंक निफ्टी आता है तो यहाँ पर से आप बैंकिंग शेयर्स में बाय कर सकते हैं अगर आपकी कन्विक्शन लॉन्ग टर्म की है तो, और अगर आप ट्रेड्स भी करते हैं तो भी।
और जब इक्कीस हज़ार और इक्कीस हज़ार पाँच सौ आती है तो वो बेचने का सही समय जो है हो सकता है। और यहाँ पर मैं आपको एक ही बात बोलूँगा, ना तो एक साथ में सारा खरीदना चाहिए, लेकिन ना एक साथ में सारा बेचना चाहिए। तो देखिएगा, मैं आपको कहता हूँ अट्ठारह हज़ार, साढ़े सत्रह हज़ार पे बैंक निफ्टी के जो शेयर्स हैं वो दिग्गज शेयर्स आप खरीदना शुरू कर सकते हैं। फिर अगर वो नीचे जाता है सोलह हज़ार, साढ़े सोलह हज़ार, तो वहाँ पे धीरे धीरे करके खरीद सकते हैं। और इसी तरीके से जब ऊपर आता है तो आप बेच सकते हैं। तो अगर आप ये प्रिंसिपल फॉलो करेंगे, अगर आप टेक्निकल्स की बजाय अगर ये प्रिंसिपल फॉलो करेंगे कि सस्ता खरीदो महंगा बेचो, तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट्स की संभावना बनी रहेगी हमेशा। तो ये ध्यान रखिएगा कि नीचे के लेवल्स पे जब आए तो आप पैनिक को भूल जाइएगा एक टाइम के लिए। तो बैंकों के अंदर मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल फंडामेंटल्स क्लियर है, लेकिन जहाँ पर अभी टेक्निकल्स के हिसाब से भी और फिर वैल्यूएशंस जो है रीजनेबल हो जाते हैं, क्योंकि अगर शेयर्स के प्राइस नीचे आते हैं। और मैं आपको यही कहूँगा कि अगर बैंकिंग में निवेश करना है तो जो दिग्गज पाँच बैंक्स मैंने ऊपर बताया उसमें से भी आप स्टेट बैंक को हटा दीजिएगा, तो जो बाकी चार बैंक्स हैं अगर आप बात करेंगे तो वहाँ पे जो है निवेश के जो है अच्छे मौके भी आपको मिलेंगे लॉन्ग टर्म के लिए भी। लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि करेक्शन के टाइम पर आप खरीदेंगे तो आपकी रिटर्न्स बेहतरीन होने की संभावना रहेगी। तो ये मैं आपको एक गाइडेंस आपको दे रहा हूँ कि किस तरीके से जो है निवेश किया जाता है। तो आप ध्यान रखिएगा, अगर आप मार्केट में इस प्रिंसिपल को ध्यान रखेंगे, सस्ता खरीदें महंगा बेचें, तो आप अच्छे प्रॉफिट कमाएंगे। अगर आपके पास मान लीजिएगा आपने लॉन्ग टर्म के लिए ही शेयर्स लिए हुए हैं तो आपको ज़रूरत नहीं है बैंकिंग सेक्टर से निकलने की अभी कि आप जो है इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे। लेकिन जो ट्रेड्स के लिए जिनके पास थे, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग जरूर जो है इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे करनी चाहिए और फिर थोड़ा इंतजार करना चाहिए, जब बैंक निफ्टी अट्ठारह हज़ार के आसपास आए तो दोबारा से उन शेयर्स को खरीदने की कोशिश करनी चाहिए। और ये जो है मेरी एक एजुकेशनल तरीके से मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं, बस शर्त है कि आप पेशेंस रखें, धैर्य रखें और अपनी समझ से सूझबूझ से काम करें और फोमो से ग्रसित ना हो, यानी कि ना तो फियर आपको बहुत ज़्यादा हो और ना ही लालच बहुत ज़्यादा हो, तो देखिएगा आप उस केस के अंदर बहुत अच्छे पैसे बना सकते हैं। तो ये जो वीडियो थी ये एक एजुकेशनल वीडियो थी आपको समझाने के लिए कि किस तरीके से जो है काम होता है। और आपको ये भी बात पता चल गई कि जिसका बीटा ज़्यादा होता है वो जो है उसमें रिस्क और रिटर्न्स ज़्यादा होती हैं, जिनके अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा होती है, इसका मतलब है उतार चढ़ाव जिन शेयर्स में ज़्यादा होता है उनकी स्टैंडर्ड डेविएशन ज़्यादा होती है। तो बैंक निफ्टी एक high standard deviation with high beta component वाले जो है इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर से शामिल है, यानी कि निफ्टी से भी ज़्यादा तेजी से रिएक्ट करने वाला जो इंस्ट्रूमेंट है वो बैंक निफ्टी है या बैंक निफ्टी के स्टॉक्स हैं। ये आज आपने सीखा है यहाँ पे। तो मैं अपनी वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। Thank you very much.